कांग्रेस नेता दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने हरियाणा में 2024 के कांग्रेस के सरकार आने का दावा किया है और साथ ही में उन्होंने कहा है कि अगर उनकी सरकार आती है तो 300 यूनिट मुफ्त बिजली भी दी जाएगी। अब कांग्रेस बिजली के नाम पर कई राज्यों में राजनीति कर रही है। आम लोगों को इस घोषणा के क्या होगा फायदा, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
हरियाणा में अगले साल लोकसभा और विधानसभा दोनों के चुनाव होने हैं। ऐसे में प्रदेश की राजनीति पार्टियों जनता के बीच अपनी पैठ बनाने में जुटी हुई है। ऐसे में कांग्रेस नेता और राज्यसभा सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने जनता के बीच वादों की झड़ी लगा दी है। उन्होंने एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि अगर हरियाणा में 2024 में कांग्रेस की सरकार बनती है तो वो 500 रुपए में रसोई गैस का सिलेंडर देंगे, 300 यूनिट मुफ्त बिजली देंगे। इनके अलावा दो लाख खाली पड़े सरकारी पदों पर पक्की भर्ती की जाएगी। बुढ़ापे पेंशन बढ़ाकर छह हजार रूपए हर महीने कर दी जाएगी। पुरानी पेंशन योजना भी लागू होंगी। गरीब परिवारों को सौ सौ गज के मुफ्त प्लॉट दी जाएंगे। जिनकी पुरानी अनाज मंडी में शनिवार को हाथ से हाथ जोड़ो रैली को संबोधित करते हुए दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि बीजेपी कैसी सरकार है जिसका अपने छापे हुए नोटों से इतने जल्द विश्वास उठ गया। बीजेपी देश को आर्थिक रूप से खोखला करने पर तुली हुई है। उन्होंने कहा कि प्रदेश में व्यापक भ्रष्टाचार हो रहा है। Bureau report, GSTV.